बीजेपी नेता और Bigg Boss fame Sonali Phogat death case में एक नया खुलासा हुआ है। सोनाली फोगाट हत्याकांड में अब यूपी के फिल्म डायरेक्टर ने एक बड़ा खुलासा किया है। सीतापुर के रहने वाले एडिशनल डायरेक्टर मोहम्मद अकरम का कहना है कि उन्होंने सोनाली की मौत से बीस दिन पहले उनसे बात की थी, जिसमें वो परेशान नजर आ रही थी। सोनाली ने मोहम्मद अकरम को बताया था कि वो काफी परेशान है। इतना ही नहीं, ये भी कहा था कि एग्रीमेंट का पैसा सुधीर को मत देना, वरना वो पैसे मेरे पास नहीं पहुंचेंगे। मोहम्मद अकरम ने बताया कि उनका एक इवेंट था, लेकिन सुधीर की वजह से वो इवेंट का कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं हो पाया। सुधीर सोनाली को शायद ब्लैकमेल कर रहा था। मोहम्मद अकरम की माने तो सोनाली फोगाट से जुड़े सारे फैसले उसके personal assistant P A Sudhir Sangwan ही करता था। आगे डायरेक्टर ने बताया, फोन पर बात करते हुए वो सुधीर से थोड़ा दूर हुई, फिर मुझसे कहा कि आज के बाद सुधीर के नंबर पर आप कभी कॉल नहीं करना, ना ही डील की कोई बात करना, हम फेस टू फेस मिलकर बात करेंगे। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। पहले हमारे रिश्ते अच्छे थे, हमारी बनती थी। जो आप लोगों की तरफ से पैसा आएगा या मिलेगा वो इस पैसे को खर्च कर देगा। आप मान लीजिए वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है। सोनाली ने मुझसे कहा कि अगर एक गलती किसी से भी हो जाती है तो उसे छिपाने के लिए हजार गलतियां करनी होती है। हम सीधा मिलकर बात करेंगे जिस दिन सुधीर नहीं होगा। मुझे सुधीर पर उसी दिन शक हुआ। अकरम ने बताया कि आठ महीने पहले ईमेल के जरिए सोनाली फोगाट से संपर्क किया था, तब ईमेल से ही सुधीर सांगवान का नंबर मिला था। सुधीर ने इवेंट के लिए हाँ कर लिया था, लेकिन अकरम सोनाली से मिलने के बाद ही डील फाइनल करना चाहता था। सोनाली की मौत वाले दिन जब मैंने सुधीर से बात की तब उसने बताया कि हार्ट अटैक हो गया है सोनाली जी को। तब मुझे सुधीर पर उसी दिन शक हुआ। ऐसा लग रहा था कि वो दिखावा कर रहा है। सुधीर सांगवान सोनाली को बिना बताए दिल्ली ले आया। सोनाली को कहा कि मैं आने वाला हूं, लेकिन ऐसा नहीं था। मेरा इवेंट करोड़ों रुपए का होना था। दोस्तों, आपकी क्या राय इस खबर पर हमें कमेंट्स पर जरूर बताइए। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।